नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। कल से पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज शुरू हो रही है न्यूजीलैंड और Pakistan के बीच में, लेकिन इस सीरीज से पहले, इस मैच से पहले लोगों के जहन में यह सवाल है कि दरअसल में Pakistan का ओपनर बल्लेबाज कौन होगा? क्या Saim Ayub और रिजवान ओपनिंग करेंगे जैसा कि न्यूजीलैंड की पिछली सीरीज में हम लोगों ने देखा था? क्या Saim Ayub और Babar Azam ओपनिंग करने के लिए जाएंगे जैसा कि हमने पीएसएल में देखा था? क्या मोहम्मद रिजवान और Babar Azam दोनों ओपन करेंगे? क्योंकि ये दुनिया की सबसे सक्सेसफुल टी ट्वेंटी जोड़ी है इंटरनेशनल क्रिकेट की। अगर मैं बात करूं तो रिजवान और Babar Azam तो हमेशा से ओपनिंग करते रहे, लेकिन Shaheen Afridi और मोहम्मद हफीज का जब वो टेन्योर आया था तो इसी दौरान ये फैसला लिया गया था कि हम दोनों की जोड़ी को जो है वो तोड़ रहे हैं। अब जब खुद Babar Azam दोबारा कप्तान बन गए हैं तो अब सवाल ये खड़ा होता है कि क्या Babar Azam और मोहम्मद रिजवान दोबारा ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे या फिर बाबर अपने पीएसएल के पार्टनर Saim Ayub के साथ ओपन करेंगे? ये सवाल है। अब आप मुझे बताएं कि क्या कुछ Babar Azam करने वाले, क्योंकि Babar Azam से जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा है कि कल तक का वेट कर लीजिए, कल तक का वेट कर लीजिए, मतलब कि मैच जो टॉस होगा ना, टॉस तक का आप वेट कर ले और आपको पता चल जाएगा कि कौन ओपन जा रहा है कौन नहीं कर रहा है, है ना। टीम शीट भी आने दीजिए, प्लेइंग इलेवन पर भी सबकी निगाहें होने वाली है। आ, लेकिन हाँ, कल मैच के बाद ही, मैच के दौरान ही पता चलेगा दरअसल में कि आ, आपका ओपनर बल्लेबाज कौन है। Pakistan आजमाने की कोशिश जरूर करेगा इस सीरीज में। खुद Babar Azam ने कहा है कि इस सीरीज में हम कई नए खिलाड़ियों को मौका भी देंगे, तो हो सकता है कि आपको अलग-अलग पेयर जो है वो भी इस सीरीज में नजर आए। मतलब कि या तो कभी मोहम्मद रिजवान चला गया बाबर के साथ, कभी बाबर और Saim Ayub चले गए, या Usman Khan को भी मौका मिल सकता है, ऐसा भी हो सकता है, या fakharzaman भी ओपनिंग कर सकते हैं, ऐसा भी हो सकता है। तो हो अभी कुछ भी सकता है। Babar Azam ने क्लेरिफाई नहीं किया इन बातों पे, उन्होंने बोला है कि आप वेट करिए फिर जाके आपको पता चलेगा। लेकिन मैं सबसे ज्यादा डिसअपॉइंटेड होऊंगा अगर Saim Ayub को नंबर तीन चार पे या पांच पे कभी आपने खिलाया, क्योंकि Saim Ayub है ओपनर बल्लेबाज, ओपनिंग उनकी स्ट्रेंथ है। अगर आप Saim Ayub को ओपनिंग नहीं, ओपन नहीं करवाएंगे उनसे, तो भाई उनको फिर प्लेइंग इलेवन में लो ही मत। तो Saim Ayub, आप अब रिजवान नीचे आए या बाबर ऊपर जाए या बाबर नीचे, बाबर नीचे ही खेले या रिजवान, कोई भी खेले, लेकिन Saim Ayub जरूर ओपन करना चाहिए। अगर Saim Ayub से आप ओपनिंग नहीं करवा रहे हो, मैं अभी बता रहा हूं कि ये Saim Ayub के साथ आ, इन, आ, ये जस्टिस नहीं होगा, बिल्कुल नहीं, ये जस्टिफाई नहीं करेगा, क्योंकि वो बंदा ओपनर ही है। लेकिन कई लोग जो Pakistan की मीडिया है वो इस समय, मैं इसलिए ये बात कह रहा हूं क्योंकि वो इस समय ये बता रहे हैं कि Saim Ayub जो है वो तीसरे नंबर पे खेलेंगे। ये कहीं से भी सही नहीं, मैं नहीं चाहूंगा, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि मैं नहीं चाहूंगा कि Saim Ayub जो है वो तीसरे नंबर पे खेले। बात बाकी आप लोग समझदार हैं, आप लोगों पर मैं छोड़ता हूं।
हाँ, मैं ये जरूर देखना चाहता हूं कि यार मोहम्मद, क्योंकि मोहम्मद रिजवान और Babar Azam की एक तो जोड़ी है ना आपके पास, लेकिन अगर आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं इस सीरीज में तो फिर आप ओल्ड जोड़ी के साथ मत जाओ, आप फखर जमान Saim Ayub के साथ भी ओपन करवा सकते हो, बहुत डिस्ट्रक्टिव जोड़ी है और आपकी प्लेइंग इलेवन बेस्ट हो जाएगी। सच बात बताऊं, Saim Ayub फखर जमान, नंबर तीन पे Babar Azam, नंबर चार पे Usman Khan, नंबर पांच पे मोहम्मद रिजवान, उसके बाद आप देख लो किनको क्या रखना है। और वैसे भी वो मैच के हिसाब से भी कई दफा पता चल जाता है कि किनको रखना है किनको नहीं रखना है। बहरहाल इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद। ये मेरी प्लेइंग इलेवन थी, आप बता दें प्लेइंग इलेवन नहीं, वैसे मैं चाह रहा है, मैं चाह रहा हूं कि या तो बाबर सैम के साथ जाए या फखर जमान सैम के साथ जाए, देखते क्या कुछ होता है।